6 जुलाई को विश्व जूनोसिस दिवस है। ये दिवस मनाने के पीछे उद्देश्य आमजन को जूनोटिक रोगों के प्रति जागरूक करना है। मोटे तौर पर समझा जाए तो जूनोटिक रोग वो संक्रामक रोग होते हैं जो कशेरुक जानवरों से मनुष्य और मनुष्यों से जानवरों में फैलते हैं। जब ये रोग मनुष्यों से जानवरों में फैलते हैं तो इसे रिवर्स जूनोसिस कहा जाता है। जूनोटिक रोग बैक्टीरिया, वायरस, फफूंद अथवा परजीवी किसी भी रोग कारक से हो सकते हैं। भारत में होने वाले जूनोटिक रोगों में rabies, brucellosis, swine flu, bird flu, Ebola, Nipah, glanders, salmonellosis, leptospirosis एवं जापानीज इंसेफेलाइटिस इत्यादि शामिल है। ये लिस्ट काफ़ी लंबी है। विश्व भर में लगभग 150 जूनोटिक रोग उपस्थित है। कुछ जूनोटिक रोग तो सीधे ही संपर्क में आने से फैलते हैं, जबकि कुछ वेक्टर जैसे कुत्ता, बिल्ली, चमगादड़, घोंघा, चीचड़, मछली, सुअर, मुर्गी और घोड़ा इत्यादि के द्वारा फैलाए जाते हैं। हमारी आधी अधूरी तैयारियों के कारण भविष्य में जूनोटिक रोगों के रूप में एक बड़ा खतरा मंडरा रहा है। जूनोटिक रोगों से बचाव में वेटनरी डॉक्टर मुख्य रोल अदा करते हैं। पालतू और जंगली दोनों प्रकार के जानवरों में लक्षणों को पहचान कर तुरंत प्रभावी उपाय किए जाने में वेटनरी डॉक्टर अहम कड़ी है। कुछ जूनोटिक रोगों को तो टीकाकरण करके रोका जा सकता है, बाकी की समय पर पहचान करके बचाव हेतु प्रभावी कदम उठाए जा सकते हैं। निश्चित तौर पर रोगों की पहचान में वेटनरी पैथोलॉजिस्ट मददगार होते हैं। रेबीज और ब्रुसेलोसिस जैसे रोगों से बचाव के लिए तो टीकाकरण एक उपयुक्त माध्यम है ही। अब की बार विश्व पशु चिकित्सा दिवस पर थीम टीकाकरण का महत्व ही रखी गई थी। जूनोटिक रोगों से बचाव की तैयारियों पर अगर जाए तो आग लगने पर कुआँ खोदने जैसी हालत है। वेटनरी प्रोफेशन बजट और सुविधाओं के नाम पर इस वक्त दयनीय हालत में है। इस बार केंद्र सरकार ने पशुपालन के लिए अलग से मंत्रालय और विभाग बनाया है, जिससे जरूर उम्मीद जगी है। साथ ही आईसीएआर की तर्ज पर वेटनरी रिसर्च काउंसिल भी बनेगी। ऐसा होने पर निश्चित तौर पर वेटनरी प्रोफेशन अधिक दक्षता से जूनोटिक रोगों से लड़ाई में शामिल हो पाएगा। ऐसा होने में वक्त लगेगा, पर अभी पशु चिकित्सा सेवाओं में काफ़ी सुधार की दरकार है।
इनकी आवश्यकता हर जगह है, फिर चाहे वो जूनोटिक रोगों से बचाव हो, शुद्ध और अधिक दूध उत्पादन हो या फिर गुणवत्तापूर्ण मांस और अंडा। अब जूनोटिक रोगों से इतर थोड़ी चर्चा पशु चिकित्सा व्यवस्थाओं और पशुपालन के हालातों पर भी कर लेते हैं। अगर राजस्थान की बात करें तो राज्य का 5.77 करोड़ पशुधन एक संपदा की तरह है। राज्य के कुल सकल घरेलू उत्पाद में पशु संपदा का 10 प्रतिशत योगदान है। देश के कुल दुग्ध उत्पादन में राजस्थान का दूसरा स्थान है। अन्य पशु उत्पादों की बात करें तो राज्य का देश में ऊन उत्पादन में पहला और मांस उत्पादन में बारहवां स्थान है। सरकार पशुपालन व्यवस्थाओं को सुदृढ़ बनाकर किसानों की आर्थिक स्थिति को मजबूत कर सकती है, परंतु चिंताजनक बात यह है कि हर बार पशु गणना में पशुधन की संख्या कम ही होती जा रही है। वर्तमान में राज्य की पशु चिकित्सा व्यवस्थाओं की हालत भी अच्छी नहीं है। राष्ट्रीय कृषि आयोग के अनुसार प्रति पाँच हजार पशुओं पर एक वेटनरी डॉक्टर होना चाहिए। इस गणना के हिसाब से राज्य में लगभग बारह हजार वेटनरी डॉक्टर्स होने चाहिए, जबकि हकीकत ये है कि साठ फीसदी पद रिक्त चल रहे हैं। तमाम पशु चिकित्सा व्यवस्थाएं नीम हकीमों के हवाले है। हार्मोन के अनाधिकृत उपयोग से पशुओं में बांझपन बढ़ रहा है। अनाधिकृत उपयोग के कारण एंटीबायोटिक्स अप्रभावी होती जा रही है, जो कि पूरी खाद्य श्रृंखला के लिए खतरे की घंटी है। ऐसे में वेटनरी डॉक्टर्स के ऊपर अधिक जिम्मेदारी होती है कि वो तय मानकों के अनुसार ही पशु उत्पादों की उपलब्धता को सुनिश्चित करे। कृषि एवं पशुपालन राज्य का विषय होता है, अतः राज्य सरकार को पशु चिकित्सा तकनीकी शिक्षा को और अधिक मजबूत बनाना चाहिए। वेटनरी में उच्च शिक्षा और रिसर्च को भी प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। वेटनरी शिक्षा में रिसर्च को बढ़ावा दिया जाना अधिक आवश्यक है, क्योंकि देसी पशु नस्ल की संख्या लगातार कम होती जा रही है। देसी नस्लों के पशु राजस्थान के वातावरण के प्रति अधिक अनुकूलित होते, बीमार भी कम पड़ते हैं और अकाल के समय बेरी, पाला और खेजड़ी की पत्तियों पर भी गुजारा कर लेते हैं। देसी गायें ए टू प्रकार का दूध देती है, जो कि सुपाच्य और पौष्टिक होता है। राजस्थान सरकार ने गोपालन विभाग की स्थापना तो कर दी, परंतु वो अभी तक कागजों से बाहर निकलकर यथार्थ रूप नहीं ले पाया है और पशुपालन विभाग पर ही आश्रित है। सरकार द्वारा देसी नस्लों के संरक्षण और संवर्धन के प्रयास किए जाने चाहिए। उन्नत नस्लों के पशुओं के पालन पर जोर दिया जाना चाहिए। गायों में चयन और उन्नयन पद्धतियों से दुग्ध उत्पादन में आशातीत वृद्धि होना निश्चित है। पशुपालन व्यवसाय में बढ़ती लागत तथा दुग्ध उत्पादन में बढ़ोतरी नहीं होने से छोटे किसानों का पशुपालन के प्रति रुझान घट सकता है। इसलिए युवा पशुपालकों को अत्याधुनिक वैज्ञानिक तकनीकों, नवीन अनुसंधानों के प्रयोग से अधिक दूध उत्पादन हेतु प्रेरित किया जाना चाहिए। पशु चिकित्सा सेवाओं और लाभकारी योजनाओं का व्यापक प्रचार प्रसार भी आवश्यक है। अभी भी ग्रामीण इलाकों में पशुओं और पशुपालकों के लिए कल्याणकारी योजनाओं के प्रति उतनी जागृति दिखाई नहीं देती है। पशुपालकों को अभी भी समय पर कृमिनाशक टीकाकरण करवाने के फायदे नहीं पता है। पशुपालन विभाग जब भी टीकाकरण अभियान चलाता है तो उसे अपेक्षित सहयोग नहीं मिल पाता है। पशुपालकों को अभी भी कृत्रिम गर्भाधान के लाभ और अवर्गीकृत नस्लों से नकारा नर पशुओं के बाध्याकरण करवाने के लिए जागृत करने की जरूरत। दूर दराज के इलाकों में पशुओं का इलाज सिर्फ झाड़ फूंक से दांव लगाकर किया जा रहा है। इन व्यवस्थाओं में परिवर्तन करने के लिए तकनीकी रूप से दक्ष और अधिक पशु चिकित्सा विशेषज्ञों की दरकार है। अतः सरकार पशु चिकित्सा सेवाओं पर अधिक ध्यान केंद्रित करे। डेयरी स्थापित करने के लिए पशुपालकों को सस्ती दरों पर ऋण उपलब्ध करवाए। पशुओं के बीमा करवाने की प्रीमियम दरें कम करे। देसी नस्लों के पालन को प्रोत्साहित करे। उत्तम नस्ल के नर पशु ग्राम पंचायत स्तर पर उपलब्ध करवाए ताकि नस्ल सुधार किया जा सके। गौशालाओं की हालत सुधारे और सबसे बड़ी बात यह है कि पशु चिकित्सा प्रोफेशनल्स की भर्ती करे ताकि न केवल पशुधन को अकाल मृत्यु से बचाया जा सके, बल्कि पशुधन उत्पादन में वृद्धि हो सके। जूनोटिक रोगों से बचाव में वेटनरी डॉक्टर्स के रोल का ताज़ा उदाहरण राजस्थान में ग्लैंडर्स के केस मिलने पर सामने आया। पशुपालन विभाग ने तत्परता दिखाते हुए स्क्रीनिंग में संदेहास्पद पाए मामलों में सैंपल प्रयोगशाला में भेजे। रिपोर्ट पॉजिटिव आने पर घोड़ों, खच्चरों का यूथेनेशिया दिया गया। पशु मेलों में घोड़ों के इकट्ठा होने से रोकने के लिए घोड़े लाने पर रोक लगा दी गई। पालतू पशुओं की बात तो हो गई, परंतु जंगली जानवरों पर तो सर्वाधिक संकट है। घटते वनों से जंगली जानवरों के रहने और खाने पीने की समस्या खड़ी हो गई है। फिर दूसरा पहलू ये कि उनकी चिकित्सा व्यवस्थाएं भी ज़्यादा अच्छी नहीं है। उनसे होने वाले जूनोटिक रोगों से भी काफ़ी बार जूझना पड़ता है। इस बीच बड़ा बिंदु ये भी है कि जूनोटिक रोगों से बचाव हेतु वेटनरी और मेडिकल दोनों प्रोफेशन में बेहतर तालमेल बहुत ज़रूरी है। प्रशासनिक स्तर पर इसके लिए प्रयास किए जाने चाहिए। जूनोटिक रोगों से लड़ाई की सभी योजना और प्रयासों में वेटनरी डॉक्टर्स को भी शामिल किया जाना चाहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय।